हेलो बच्चों, नमस्कार, कैसे हैं आप सभी लोग। तो class 12 का सामान्य हिंदी का पेपर है और जैसा पेपर मैं आप लोगों को यहाँ पर दिखा रही हूँ सेम टू सेम आप लोगों का पेपर ऐसा ही आने वाला है, बोर्ड पेपर। तो यहाँ पर देख लीजिए, सबसे पहले आपका समय तीन घंटे पंद्रह मिनट का दिया जाता है। पंद्रह मिनट में आप लोग आसानी के साथ पेपर को पढ़ सकते हो, ठीक। जो प्रश्न आपको सबसे अच्छे तरीके से आता है उसी प्रश्न को सबसे पहले करें, ठीक है। और जो प्रश्न नहीं आते हैं, जैसे कम आते हैं, थोड़ा कम तैयारी है, उसको पीछे करो, ठीक है। तो यहाँ पर सौ नंबर आपको मिलेगा। क्वेश्चन है खंड क और ब, ठीक है, दो खंड है। पहला क्वेश्चन है शिक्षा का उद्देश्य निबंध के लेखक हैं, तो शिक्षा का उद्देश्य निबंध के लेखक संपूर्णानंद जी हैं। लल्लू लाल की रचना है, तो लल्लू लाल की रचना कौन सी है? तो लल्लू लाल की रचना जो है वह प्रेम सागर है। पर्दा कहानी के लेखक हैं, तो पर्दा कहानी के लेखक यशपाल हैं, यशपाल पर टिक करोगे। आवारा मसीहा के रचनाकार हैं, तो आवारा मसीहा के विष्णु प्रभाकर हैं। अगला क्वेश्चन, बाणभट्ट की आत्मकथा के लेखक हैं, बाणभट्ट की आत्मकथा के लेखक हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी, ठीक है। कामायनी किस युग की रचना है? तो सभी को पता है कामायनी जो है वह छायावादी युग की रचना है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित कवियों में से कौन कव प्रगतिवादी युग का कवि है, ठीक है। तो रामधारी सिंह दिनकर जो है वह प्रगतिवादी युग के कवि हैं। तार सप्तक का प्रकाशन वर्ष है, तार सप्तक का प्रकाशन वर्ष है उन्नीस सौ तिरालीस, ठीक है। और दूसरा प्रकाशन वर्ष है उन्नीस सौ इक्यावन और तीसरा प्रकाशन वर्ष है उन्नीस सौ उनसठ, ठीक है। ये चीज़ आप लोग याद कर लीजिएगा क्योंकि दूसरा और तीसरा ये सारे पूछे जाते हैं, ठीक है। ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। द्विवेदी युग की रचना नहीं है, तो द्विवेदी युग की रचना कौन सी नहीं है? यहाँ पर प्रिय प्रवास द्विवेदी युग की रचना है, साकेत द्विवेदी युग की है, भारत भारती द्विवेदी युग की है। तो कामायनी जो है यह छायावादी युग की कवि है, द्विवेदी युग की नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सी कृत महाकाव्य नहीं है? तो यहाँ पर मामा जो है वह महाकाव्य नहीं है, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन देखिए, दिए गए गद्यांश आधारित निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर दीजिए। अब यहाँ पर जो ऑप्शनली क्वेश्चन हमने किया, यहाँ से हमने दस नंबर पा लिए हैं, ठीक है। जब हम लोग सारा दसों क्वेश्चन सही से करेंगे, सही सही, तो फिर इसमें कोई नंबर आपका कटेगा नहीं, ना ही राइटिंग पे ना ही किसी चीज़ पे। अगर आप आंसर सही करते हो तो आपको पूरा नंबर मिलेगा, तो यानी कि दस नंबर हमने यहाँ पर पा लिया। तीसरा, दिए गए गद्यांश आधारित निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर दीजिए। यहाँ पर आपको दस नंबर मिलेगा, ठीक है। पांच प्रश्न दिए गए रहेंगे, उनका आपको आंसर देना है इसी गद्यांश में से, ठीक है। तो धरती माता की कोख में जो अमूल्य निधियां भरी पड़ी हैं, जिनके कारण वह वसुंधरा कहलाती है, उससे कौन परिचित न होना चाहेगा। लाखों करोड़ों वर्षों से अनेक प्रकार के धातुओं को पृथ्वी पीस पीस कर अगणित प्रकार की मिट्टियों से उसकी देह को सजाती है। तो यहाँ पर देखिए, उपर्युक्त गद्यांश का संदर्भ लिखिए। तो यहाँ पर अगर आप थोड़ा बहुत पढ़े हुए हैं तो जैसा मैं आप लोगों को बताती हूँ कि थोड़ा बहुत टॉपिक हर चैप्टर का ज़रूर पढ़ लिया करें, ताकि आपको ये पता चल जाए कि ये कौन से चैप्टर से है, ठीक है। जैसा कि यहाँ पर समझ में आ गया है कि कौन सा चैप्टर है, ठीक है। ये जो है राष्ट्र का स्वरूप है।
राष्ट्र का स्वरूप, ठीक है। तो राष्ट्र का स्वरूप लेखक कौन है? वासुदेव शरण अग्रवाल, ठीक है, वासुदेव शरण अग्रवाल, ठीक है। तो आपका ये क्वेश्चन तो ये कंप्लीट हो गया गद्यांश का संदर्भ लिखने का, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन, धरती वसुंधरा क्यों कहलाती है? आप लोगों को कुछ भी नहीं पता है, ठीक है। मान लीजिए आपने चैप्टर को पढ़ा ही नहीं है, तो यहाँ पर आप सिर्फ इतना लिख दो, धरती माता की कोख में जो अमूल्य निधियाँ पढ़ी परी हुई हैं, भरी हुई हैं, उन्हीं के कारण उनको वसुंधरा कहला जाता है, कहा जाता है, ठीक है। उसके बाद रेखांकित अंश की व्याख्या करना है, जैसा कि जहाँ पर रेखा खींची गई उसकी आपको व्याख्या करना है। और पृथ्वी की देह को किसने सजाया है? तो पृथ्वी की देह को यहाँ पर देख सकते हैं, लाखों करोड़ों वर्षों से अनेक प्रकार की धातुओं को पीस पीस कर अगणित प्रकार की मिट्टियों से पृथ्वी को देह को पृथ्वी की देह को सजाया गया है, ठीक है। उसके बाद लास्ट क्वेश्चन, भावी आर्थिक अभ्युदय हेतु हमें क्या करना चाहिए? तो आप इस तरीके से लिखिए कि भावी आर्थिक अभ्युदय हेतु हमें, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आ जाइए, हमें हमारे भावी आर्थिक अभ्युदय के लिए इन सब की जांच पड़ताल करनी चाहिए, ठीक है, यह आवश्यक है। अब मान लीजिए आपने राष्ट्र का स्वरूप बिल्कुल पढ़ा भी नहीं है, आपको कोई टॉपिक भी नहीं आता है, आप किसी क्वेश्चन का आंसर भी नहीं दे सकते हो, इतना आपको नॉलेज नहीं है। तो यहाँ पर देखिए अथवा करके भी दिया है, इसको कर सकते हो, यहाँ पर भी आपको दस नंबर मिलेंगे, ठीक है। तो अशोक एक ही करना है, ध्यान रखिएगा। अशोक का फूल उस मस्ती में हंस रहा है, पुराने चित्र से इसे देखने वाला उदास हो जाता है, होता है। तो यहाँ पर आप देखोगे सीधे चैप्टर का नाम यहाँ पर दे दिया गया है, अशोक के फूल, ठीक है। और लेखक का नाम है हजारी प्रसाद द्विवेदी, ठीक है, हजारी प्रसाद द्विवेदी। तो आपको इतना पता चल गया, ठीक है। अब आपका पहला क्वेश्चन तो कंप्लीट हो गया, यानी दो नंबर कंप्लीट हो गए। और रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए, व्याख्या आपको कर देनी है। लेखक क्यों कहता है कि उदास होना बेकार है? तो जब आप गद्यांश को पढ़ोगे यहाँ से यहाँ तक, तो आपको जैसा ऊपर के गद्यांश में सारे को आंसर मिले हैं उससे ही आपको इसमें भी सारे आंसर मिलेंगे, ठीक है। दिए गए पद्यांश पर आधारित निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। यहाँ पर पद्यांश के लिए भी दस नंबर मिलेगा, यानी कि क्वेश्चन दिए होंगे वहाँ पर आपको तो दो दो नंबर सभी के लिए मिलेगा, ठीक है। दुर्बलता का ही चिन्ह विशेष शपथ है, पर अबला जन के लिए कौन सा पथ है, ठीक है। तो इसको देखकर मैथिली शरण गुप्त ने इसको लिखा हुआ है, ठीक है, मैथिली शरण गुप्त ने, ठीक है। और इसको जो है ये इस पाठ का नाम क्या है? कैकेयी का अनुताप, ठीक है, कैकेयी का कैकेयी का अनुताप, ठीक है। अब पहला क्वेश्चन तो आपका कंप्लीट हो गया है, दूसरा रेखांकित अंश की व्याख्या करना है। उसके बाद यहाँ पर देखिए, करके पहाड़ सा मौन रह जाऊं, राई भी, राई भर भी अनुताप न करने पाऊं, में कौन सा अलंकार है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखोगे प प, ठीक है, ये जो है प प की आवृत्ति दो बार हुई है, यानी कि यहाँ पर अनुप्रास हो जाएगा, ठीक है। पद्यांश का भाव स्पष्ट कीजिए, तो पद्यांश का भाव आपको बता देना है, भाषा की विशेषताएं बता देनी है, ठीक है। और अगर मान लीजिए आपने कैकेयी का अनुताप नहीं पढ़ा हुआ है तो पवन दूतिका पढ़ा हुआ है तो उसको कर दीजिए। लज्जाशीला पथिक महिला कहीं जो दृष्टि आए होने देना विकृत वसना तून सुंदरी को, तो यहाँ पर जो है पवन दूती से राधा अपना संदेश कहती है कि अगर कहीं पर आपको लज्जाशील महिला दिख जाए और वह तो उसके वस्त्रों को तुम मत उड़ाना, अगर वह थकी हुई लगे तो उसको गोद में लेकर उसकी थकान को मिटा देना, ठीक है। इस तरीके से यहाँ पर भी आप कर सकते हो। तो पद्यांश संदर्भ यहाँ पवन दूतिका अयोध्या सिंह उपाध्याय के द्वारा लिखी गई है, ठीक। अब निम्नलिखित में से किसी एक लेखक का साहित्यिक परिचय देते हुए उनकी प्रमुख रचना का उल्लेख कीजिए। तो साहित्यिक परिचय मैंने सभी लेखकों का करा दिया है और प्लेलिस्ट में वीडियो सेव है, आप Madhuri Classes को टच करके जाओगे प्लेलिस्ट में, प्लेलिस्ट में सारी जीवन परिचय की इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सभी चीज़ें सेव है, ठीक है। तो वहाँ पर उसमें जाकर आप जीवन परिचय, आप साहित्यिक परिचय तैयार कर लेना, क्योंकि वहाँ पर मैंने बिल्कुल काट छाट कर जितना आपको बोर्ड पेपर में लिखना है उतना ही साहित्यिक परिचय दिया हुआ है, ठीक है। तो उसको ज़रूर देखें और डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक भी दे दूँगी, वहाँ से भी आप जा सकते हो प्लेलिस्ट में। आ, तो उसके बाद देखिए यहाँ पर तीन लेखकों का जीवन परिचय दिया गया है, जिसका भी आपको आता होगा उसका आप करिएगा, ठीक है। फिलहाल आप लोग हजारी प्रसाद द्विवेदी का और वासुदेव शरण अग्रवाल का तैयार कर लीजिए, ठीक है। दो लेखकों का तैयार करेंगे, फिर आपके एक लेखक जो है उसमें पूछे जाएंगे, ठीक है। अगला कवियों के बारे में है साहित्यिक परिचय और उनकी जो है कृतियों पर प्रकाश डालिए। वही चीज़ यहाँ पर भी कहूँगी, प्लेलिस्ट में जाकर देखिएगा, साहित्यिक परिचय सब कराया हुआ है। और मैथिली शरण गुप्त और सुमित्रा नंदन पंत, रामधारी सिंह दिनकर, ठीक है। यहाँ पर भी आप कम से कम तीन चार लेखकों का जीवन परिचय तैयार करोगे, फिर जाकर आपका कंप्लीट होगा, वरना आपके दस नंबर कट जाएंगे, ठीक है। अभी आपके पास बहुत टाइम है, आप लोग तैयारी कर सकते हो। आप लोग थोड़ा-थोड़ा टॉपिक कवर कर लो, कैसे आपको जीवन परिचय लिखना है, ठीक है। और कहानी में आप बहादुर अथवा पंचलाइट, आपको सिर्फ उद्देश्य पूछा जाएगा, ठीक है, उद्देश्य और सारांश, और कुछ नहीं पूछा जाएगा।
तो सारांश तैयार कर लो। सारांश में आपको पूरी कहानी बतानी है, ठीक है, कैसे कैसे क्या था, कैसे था, ठीक है, वो चीज़ बतानी है। तो सारांश और उद्देश्य, ये दो चीज़ें आप लोग तैयार कर लो, ठीक है। इसके बाद खंडकाव्य है। खंडकाव्य आपको अपने जिला के अनुसार करना है, जो आपके ज़िला में चलता हो आप कॉलेज में जाकर पता कर लो, ठीक है। एक ही खंडकाव्य का आंसर देना है। जैसे मान लीजिए श्रवण कुमार जिसका है, तो श्रवण कुमार आप देख रहे हो यहाँ पर दो क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो आपको सिर्फ एक का करना है। कई सारे खंडकाव्य होते हैं, लेकिन आपको करना एक है। दिए गए संस्कृत गद्यांशों में से किसी एक का ससंदर्भ हिंदी में अनुवाद कीजिए। यहाँ पर दो नंबर आपको संदर्भ के लिए मिलेगा, पाँच नंबर आपको अनुवाद के लिए मिलेगा, ठीक है। तो महामना वक्ता धार्मिको नेता पटु पत्रकाराश्चासीत परमस्य सर्वोच्च गुण जन सेवैव आसीत। ये देखकर आप समझ गए होंगे यह महामना मालवीय से है, ठीक है, महामना मालवीय से है। और पहले में संदर्भ में आपको सिर्फ पाठ का नाम लिखना होता है और उसके बाद अनुवाद हेडिंग डालोगे, अनुवाद में आप अनुवाद कर डालोगे, ठीक है। उसके बाद देखिए, अगर मान लीजिए महामना मालवीय आपने नहीं पढ़ा है तो अथवा करके भी यहाँ पर दिया हुआ है जातक कथा, ठीक है। हंसराज तदैव परिस मध्य आत्मनः भागिने पाप हंस पोतकाय दोहितर मक्षत मयूरो हंस पोतिकाय प्राप्य लज्जितः, ठीक है, यहाँ पर इसको कर डालिएगा। उसके बाद देखिए दिए गए पद्यांशों में से किसी एक का ससंदर्भ हिंदी में अनुवाद कीजिए, यहाँ पर भी सात नंबर आपको मिलेगा, ठीक है। वही पाँच दो नंबर आपको संदर्भ के लिए मिलेगा, पाँच नंबर अनुवाद के लिए मिलेगा। तो यहाँ पर देखिए नमे रोचते भद्रम वह उलूकस्या विवेचनम, ये देखकर आप समझ गए होंगे जातक कथा से उलूक जातकम से है, ठीक है। तो उलूक जातकम से है, इसको लिखोगे, ठीक है, श्लोक है ये। परिचय कार्य हत्तारम प्रत्यक्षे प्रियवादिनीम वर्जयेत्तादृशम मित्रम विस्कुंभ पयोमुजम, इसका कमेंट करके जरूर बताइए कि कहाँ से है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित मुहावरों में से किसी एक का अर्थ लिखकर वाक्य प्रयोग कीजिए। तो यहाँ पर सिर्फ यहाँ पर देखिए इतने दिए गए हैं, लेकिन किसी एक का अर्थ लिखकर वाक्य में प्रयोग करना है, ठीक है। जैसे देखिए टका सा जवाब देना, राम ने रहीम को टका सा जवाब दिया, ठीक है। इस तरीके से आप वाक्य का प्रयोग कर सकते हो। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित शब्दों के संधि विच्छेद के सही विकल्प का चयन कीजिए। तो तथापि का संधि विच्छेद है तथा धन अपि, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, परमेश्वर का परम धन ईश्वर होगा, ठीक है, परम धन ईश्वर, यहाँ पर देखिए परम धन ईश्वर, इसको टिक करोगे। गायकः का गय धन अकह जहाँ पर आपको मिले, गायकः का गय धन अकह, इसको टिक कर दीजिए। दिए गए निम्नलिखित शब्दों की विभक्ति व वचन, ठीक है। तो आत्मन में विभक्ति और वचन है तो इसको आप करिएगा, ठीक है। नामनन में विभक्ति और वचन है, इसको करिएगा, ठीक है। आत्मन नामन दो ही चीज आपके विभक्ति और वचन में दी गई हैं, ठीक है। निम्नलिखित शब्द युग्मों का सही अर्थ चयन करके लिखिए, ठीक है। वसन और व्यसन का अर्थ होगा, वसन का अर्थ होता है वस्त्र और व्यसन का आदत, ठीक है, तो इसको टिक कर दीजिए। अंबुज और अम्बुद का, तो अंबुज का अर्थ कमल होता है, अम्बुद का बादल, ठीक है, तो कमल और बादल यहाँ पर हैं, तो इसको टिक कर दीजिए। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित शब्दों में से किसी एक शब्द के दो अर्थ लिखिए। जैसे देखिए अंबर, ठीक है, तो अंबर का आप लोग लिखोगे आकाश नभ, ठीक है, इसी तरीके से नाग का सारंग सर्प, ठीक। उसके बाद निम्नलिखित वाक्यांशों के लिए एक शब्द का चयन करके लिखिए। एक शब्द का आपको चयन करके लिखना है। जैसे जो आंखों के सामने हो तो उसको कहते हैं प्रत्यक्ष, कहते नहीं है कि मैंने उसको प्रत्यक्ष देखा, यानी कि सामने देखा, तो इसका प्रत्यक्ष हो जाएगा। अगला होगा जानने की इच्छा रखने वाला, तो जानने की इच्छा रखने वाला जिज्ञासु होता है, ठीक है, तो यहाँ पर जिज्ञासु पर टिक कर देंगे। उसके बाद निम्नलिखित में से किन्हीं दो वाक्यों को शुद्ध करके लिखिए, ठीक है। यहाँ पर आपको दो वाक्य शुद्ध करना है। जैसे तुम तो कुर्सी पर बैठे हैं, तो यहाँ पर तुम तो कुर्सी पर बैठे हो। इस सरोवर में अनेक फूल खिले हुए हैं, अनेक कमल के फूल खिले हुए हैं, ठीक है। इस तरीके से आप वाक्य का प्रयोग कर दीजिएगा, ठीक है। अगला रस छंद अलंकार, ठीक है, रस छंद अलंकार तीनों के आपको लक्षण एवं उदाहरण तैयार करने हैं। लक्षण या परिभाषा लक्षण दोनों एक ही हैं, लक्षण परिभाषा अस्थायी भाव, ठीक है। तीन चीज़ें आपको तैयार करनी है, तीनों चीज़ें पूछी जा सकती हैं। तो अगला क्वेश्चन पत्र के लिए है, बैंक में खाता खोलने के लिए बैंक प्रबंधक को आवेदन प्रार्थना पत्र लिखिए, ठीक है। तो यहाँ पर आपको छः नंबर मिलेंगे आपको पत्र लिखने के लिए। उसके बाद एक अगर आपको मान लीजिए बैंक में खाता खोलने के लिए बैंक प्रबंधक को आवेदन पत्र लिखना नहीं आता है तो शहर में फैली संक्रामक बीमारी की तरफ से जिला अधिकारी का ध्यान आकर्षित कराने के लिए आप पत्र लिखो, ठीक है। अब देखिए लास्ट क्वेश्चन जो है आपका निबंध के लिए, ठीक है। तो देश में बेरोजगारी की समस्या, एक तो इस पर तो ज़रूर तैयार कर लीजिएगा। वृक्षारोपण का महत्व ये भी बहुत ज़्यादा चल रहा है, ठीक है, इसको भी तैयार कर लीजिएगा। और लिखना आपको एक ही है, इतना ज़्यादा पूछा जाए जाए भले, लेकिन आपको एक ही करना है। तो मान लीजिए आप विद्यार्थी और राजनीति पर कर रहे हो तो उसी पर कर देना, ठीक है। और एक विद्यार्थी और अनुशासन भी पूछा जाता है, ठीक है, उसको भी तैयार कर लीजिएगा, जिसके लिए आपको सबसे ज़्यादा नंबर मिलेगा, नौ नंबर बहुत नंबर होते हैं, तो उसको ज़रूर तैयार करिएगा। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि लगातार इस पर model paper, previous year paper, सभी क्वेश्चन पेपर, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सभी दिए जा रहे हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।